Hey guys, welcome to 5 minute stock analysis video, जहां पर हम 5 मिनट के अंदर किसी भी स्टॉक का एनालिसिस करते हैं एंड ये देखने की कोशिश करते हैं कि रिसेंट में हमको कहां ट्रेड मिल सकता है एंड उस ट्रेड के पीछे का लॉजिक क्या है। एंड सबसे इंपॉर्टेंट बात, हम कोई इंडिकेटर यूज़ नहीं करते हैं, सिर्फ price एक्शन को यूज़ करके पूरा एनालिसिस करते हैं एंड उस ट्रेड को एग्जीक्यूट करते हैं। सो अब यार बिना टाइम वेस्ट के वीडियो को करते हैं स्टार्ट। सो हम आ चुके हैं Madras Fertilizers के वीकली टाइम फ्रेम के चार्ट के ऊपर एंड यहाँ पर आज हमको एक शानदार ब्रेकआउट इसमें होता हुआ नजर आया है। तो क्या अभी हमको इसमें फ्रेश बाइंग करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए, अगर करनी चाहिए तो क्या एंट्री price होगा, क्या target होगा, क्या स्टॉप लॉस होगा, सब कुछ हम डिटेल में जानने वाले हैं। एंड मैं इस स्टॉक से रिलेटेड आपकी जितनी भी क्यूरी होगी सारी क्यूरी को सोल्व करने वाला हूँ, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा, बहुत सारी लर्निंग आपको मिलेगी और एक शानदार स्विंग ट्रेड आपको मिल सकता है, राइट। तो एनालिसिस को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम बड़े टाइम फ्रेम की बात कर लेते हैं। एक बार मंथली टाइम फ्रेम का चार्ट हम लगा लेते हैं यहाँ पर। एंड थोड़ा सा अगर सिंपल लॉन्ग टर्म ट्रेंड अगर आप देखोगे तो डेफिनेटली इसका लॉन्ग टर्म ट्रेंड बुलिश ही है, क्योंकि धीरे धीरे price अपसाइड मूवमेंट करती जा रही है, राइट। जब से इसका आईपीओ लिस्ट हुआ है तब से आप देख सकते हो कंटिन्यूसली price एक हायर हाई बनाती हुई नजर आई है, राइट। यहाँ की लॉन्ग टर्म में देखोगे तो price काफ़ी अच्छी तेज़ी हमको इसमें कंटिन्यूसली यहाँ पर देखने को मिली है। लेकिन यहाँ पर एक चीज़ आपको समझनी है कि इसमें कभी भी ज़्यादा तेज़ी हमको अपसाइड एक 90 डिग्री के एंगल पे हमको कोई यहाँ पर रैली होती हुई कभी नज़र नहीं आई। यहाँ पर जब भी price ने ऑल टाइम हाई को हिट किया है वहाँ से फिर हमको थोड़ा सेलिंग प्रेशर आता हुआ नजर आया। काफ़ी टाइम तक price जो है डाउन ट्रेंड में रही है, थोड़ा सा डाउनवर्ड ट्रेंड में रही है। जैसे क्या है, मैं एग्जांपल के साथ आपको समझाऊंगा तो आपको अच्छे से समझ में आएगी ये चीज़ मैं क्या बात करना चाह रहा हूँ, राइट। अब यहाँ पर मैं सिंपल एक ट्रेंड लाइन को ड्रॉ कर लेता हूँ। यहाँ पर एक ट्रेंड लाइन होगी यहाँ पर, एंड इसके अलावा जो नीचे में जो सपोर्ट लेवल इंपॉर्टेंट वो है यहाँ पर। एंड रिसेंटली जो price ने अभी हाई ब्रेक किया है यहाँ पर मैं एक और ट्रेंड लाइन को ड्रॉ कर लेता हूँ। अब ये काफ़ी इंपॉर्टेंट लेवल है, जो भी मैंने मार्क किया काफ़ी इंपॉर्टेंट लेवल है, तो मैं सारी चीज़ों को एक बार समझा देता हूँ, फिर आगे की बात करते हैं हम, राइट। यहाँ पर देख सकते हो नीचे में जो मैंने ब्लैक कलर की ट्रेंड लाइन को ड्रॉ की है, लॉन्ग टर्म में आप देखोगे तो price ने जब पहली बार हिट किया दोबारा price इस ट्रेंड लाइन को कभी हिट नहीं किया, राइट। थोड़ा सा इससे अपसाइड होने के अपसाइड से पहले ही इसने ऊपर की तरफ मोमेंट दिया। यहाँ पर भी देख सकते हो ग्रीन एरो लगाया एंड यहाँ पर भी देख सकते हो, राइट। तो यहाँ पर ओवरऑल ट्रेंड तो बुलिश है, लेकिन आपको ये चीज़ समझना है कि price एक चैनल के बीच में ट्रेड कर रही थी एंड इस लेवल के ऊपर पर्टिकुलर ये एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस लेवल था, राइट। यहाँ पर मैं एक और एरो मार्क कर देता हूँ, ये देख सकते हो इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस लेवल था। यहाँ पर price एक चैनल के अंदर थी काफ़ी टाइम तक, फाइनली price ने एक ब्रेकआउट इस लेवल के आसपास लिया। यहाँ पर देख सकते हो price ने एक बार हिट किया, यहाँ से हमको सेलिंग प्रेशर देखने को मिला, फिर यहाँ पर अगेन ब्रेकआउट हुआ। ब्रेकआउट होने के बाद काफ़ी अच्छी तेज़ी हुई। तेज़ी होने के बाद देख सकते हो एक तेज़ी होने के बाद फिर काफ़ी टाइम तक ये स्टॉक डाउन ट्रेंड में रहा है। एंड डाउन ट्रेंड में होने के बाद फाइनली price में अगेन एक ब्रेकआउट, अगेन फिर से price ने इस पर्टिकुलर इस लेवल को काफ़ी बार टेस्ट किया, राइट। ये जो लेवल आप देख रहे हो यहाँ पर इस ट्रेंड लाइन को काफ़ी बार price ने टेस्ट किया, एक काफ़ी अच्छा कंसोलिडेशन हुआ। देन फाइनली हमको यहाँ पर एक ब्रेकआउट होता हुआ नजर आया। तो यहाँ पर मैं एक छोटा सा जोन क्रिएट कर लेता हूँ। ये देख सकते हो एक इंपॉर्टेंट जोन है क्योंकि यहाँ पर काफ़ी अच्छा कंसोलिडेशन हुआ। उसके बाद फाइनली एक ब्रेकआउट हमको यहाँ पर आज अगर लास्ट के दो वीक में देखोगे तो काफ़ी अच्छी तेज़ी होती हुई कंटिन्यूसली नजर आ रही है। ब्रेकआउट से पहले आप देख सकते हो काफ़ी अच्छा यहाँ पर कंसोलिडेशन होता हुआ नजर आया है। एंड इसके अलावा अगर मैं बात करूँ तो नीचे में वॉल्यूम देखोगे तो काफ़ी अच्छा पर्टिकुलर इस पॉइंट से देख सकते हो कंटिन्यूसली काफ़ी अच्छा वॉल्यूम यहाँ पर ट्रेड होता हुआ नजर आया है। एंड price जो है कंटिन्यूसली अपसाइड मूवमेंट कर रही थी, यहाँ पर काफ़ी अच्छा कंसोलिडेशन, उसके बाद ब्रेकआउट, ब्रेकआउट के बाद काफ़ी अच्छी तेजी, वॉल्यूम भी इंक्रीज हो रहा है, राइट। तो ये हमारे लिए पॉजिटिव साइन है। एंड यहाँ पर फाइनली price में अगर मैं सिंपल बात करूँ तो 2017 के बाद से ही देख सकते हो कंटिन्यूसली ये स्टॉक डाउन ट्रेंड में, राइट। यहाँ पर देख सकते हो 2017 के बाद से कंटिन्यूसली ये डाउन ट्रेंड में ही चल रहा है। एंड फाइनली यहाँ पर हमको एक ब्रेकआउट होता हुआ नजर आ रहा है। यहाँ पर अगर मैं अभी रिसेंट price की बात करूँ तो यहाँ पर देख सकते हो price ऊपर जा रही है, ऊपर जाने से पहले काफ़ी अच्छा यहाँ पर बॉक्स कंसोलिडेशन हुआ है। एंड फाइनली कंसोलिडेशन के बाद यहाँ पर ब्रेकआउट ले लिया है price ने और अपसाइड मोमेंट देते हुए price यहाँ पर नजर आ रही है, राइट। तो यहाँ पर ओवरऑल अगर इस पैटर्न को आप देखोगे तो हमको एक यहाँ पर कप पैटर्न यहाँ पर बनता हुआ नजर आ रहा है, राइट। जहाँ पर कप पैटर्न का फाइनली ब्रेकआउट लेवल जो price वाइज बात करूँ तो 50 के अराउंड यहाँ पर, यहाँ पर ऑल टाइम हाई है इसका 52 के आसपास, तो 50 राउंड लेवल नंबर, नंबर हम मान सकते हैं 50 के आसपास इसका ब्रेकआउट लेवल था। एंड फाइनली 55 के आसपास अभी क्लोजिंग दे चुकी है। यहाँ पर वीकली टाइम फ्रेम पर अभी नहीं दी है, डेली टाइम फ्रेम पर यहाँ पर क्लोजिंग दे चुकी है क्योंकि रनिंग वीक है अभी। तो यहाँ पर ओवरऑल इस पैटर्न को आप सिंपली समझोगे तो यहाँ पर देख सकते हो एक कप पैटर्न यहाँ पर हमको बनता हुआ नजर आ रहा है, जहाँ पर काफ़ी अच्छा कंसोलिडेशन हुआ है। एंड फाइनली रिसेंट में काफ़ी अच्छी तेज़ी हमको देखने को मिल रही है, राइट। तो यहाँ पर काफ़ी अच्छी अपॉर्चुनिटी हमारे पास। एंड अब हम चलते हैं छोटे टाइम फ्रेम पर, सिंपली मैं लगा देता हूँ डेली टाइम फ्रेम का चार्ट। एंड यहाँ पर अगर आप देखोगे तो फाइनली price ने जो है ब्रेकआउट लेती हुई नजर आई है, जहाँ पर फाइनली price एक ब्रेकआउट ले चुकी है। अगर आज की आप कैंडल देखोगे तो एक बिग ग्रीन कैंडल हमको यहाँ पर देखने को मिली है एंड काफ़ी अच्छी तेज़ी हमको इसमें कंटिन्यूसली होते हुए नजर आई। अगर मैं परसेंटेज वाइज बात करूँ तो आज देख सकते हो ऑलमोस्ट देख सकते हो 20% की तेज़ी हमको आज के दिन में देखने को मिली, राइट। तो क्या अभी इमीडिएटली हमको बाय करना चाहिए नेक्स्ट डे? तो ये थोड़ा सा हमको सोचना पड़ेगा यहाँ पर, क्योंकि ऑलरेडी 20% की तेज़ी हो चुकी है। तो अब यहाँ पर क्या हो सकता है, हमको थोड़ा सा वो पूरी साइकोलॉजी समझनी, उसके बाद हमको एंट्री लेना। देखो ब्रेकआउट हो चुका है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि हम डायरेक्ट इस एंट्री ले लें। तो कल की कैंडल पे आपको थोड़ा सा फोकस करना होगा। 2 से 4 दिन अगर देखो कुछ इस टाइप का पैटर्न बनता है, यहाँ पर price ब्रेकआउट ले चुकी है तो हो सकता है price इमीडिएटली ऊपर की तरफ मूव करने लगे। अगर यहाँ पर price मूव नहीं करती और 1 से 2 दिन price अगर यहाँ पर होल्ड कर जाती है, तीन से चार दिन अगर यहाँ पर price अच्छे से होल्ड कर जाती है, इसी पर्टिकुलर टॉप लेवल के आसपास 50 के आसपास अगर होल्ड कर जाती है price एंड उसके बाद अगेन अगर बुलिश मोमेंटम देगी तो ये आपके लिए 100 परसेंट कन्फर्मेशन वाला ट्रेड बनेगा। यहाँ पर आप फेक ब्रेकआउट से बच जाओगे। अगर आपको फेक ब्रेकआउट से बचना है तो आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है। यहाँ पर अगर एक से दो दिन price वेट करती है एंड उसके बाद अगर यहाँ पर अपसाइड मोमेंट आती है तो आपको फेक ब्रेकआउट से बच जाओगे। एंड इमीडिएटली अगर हमको कल एक बिग रेड कैंडल देखने को मिलती है, यहाँ पर देख सकते हो एक इस लेवल के आसपास बिग रेड कैंडल अगर यहाँ पर हमको देखने को मिलती है तो हमारे लिए थोड़ा सा नेगेटिव साइन होगा। फिर उसके बाद हमको सेलिंग प्रेशर इसमें देखने को मिल सकता है। तो कल की कैंडल आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एंड यहाँ पर देखना है एक से दो दिन अगर price वेट करती है उसके बाद बुलिश मोमेंटम देती है तो ये आपके लिए हंड्रेड परसेंट कन्फर्मेशन वाला ब्रेकआउट हमारे लिए हो जाएगा, राइट। एंड कल इमीडिएटली भी ग्रीन कैंडल बन सकती है क्योंकि नीचे में वॉल्यूम हैवी है, तो कल के दिन एक दो दिन काफ़ी अच्छा बुलिश मोमेंटम हो सकता है, राइट। तो अगर आप इसमें एंट्री लेना चाहते हो तो आप स्टॉप लॉस सिंपली अगर इंट्राडे में लेना चाहते हो तो स्टॉप लॉस सिंपली आपका होना चाहिए यहाँ पर पाँच रुपये के आसपास आप अपना स्टॉप लॉस सेट कर सकते हो। थोड़ा सा बड़ा स्टॉप लॉस मैं डेफिनेटली दिखा रहा हूँ क्योंकि अगर आप एंट्री लोगे तो आपका स्टॉप लॉस यही होना चाहिए जो कि last swing low genuine swing low है फिफ्टीन मिनट के आसपास। तो मैं आपको स्टॉप लॉस दिखा लेता हूँ। एंट्री price करंट price पे आप ले सकते हो चाहो तो। कल अगर यहाँ पर क्लोजिंग के आसपास ओपन होती है तो यहाँ पर आप एंट्री ले सकते हो। स्टॉप लॉस सिंपली आपका 50 के आसपास होना चाहिए और यहाँ से आपका जो target होना चाहिए minimum one is to four, one is to five का होना चाहिए, क्योंकि हम एक बड़े स्विंग के लिए यहाँ पर बात कर रहे हैं। अगर यहाँ पर देख सकते हो कि बड़ा थोड़ा सा स्विंग ट्रेड चलेगा क्योंकि कप पैटर्न का ब्रेकआउट हुआ, डेफिनेटली हमको इसका एडवांस पार्ट देखने को मिलने वाला है क्योंकि काफ़ी अच्छी साइनिंग यहाँ पर देखो क्लोजिंग के टाइम पर काफ़ी अच्छा वॉल्यूम भी देखने को मिला है और price जो है काफ़ी अच्छी तेज़ी यहाँ पर दिखाते हुए नजर आ रही है, राइट। तो अगर आप इसमें एंट्री लेते हो, इमीडिएटली एंट्री लेते हो तो आपको एक दो दिन अगर सेलिंग होगी तो थोड़ा सा आपको होल्ड करना होगा, आपको इमीडिएटली कोई सेलिंग अगेन आपका स्टॉप लॉस हिट हो सकता है, राइट। तो अगर आप एक दिन अगर तुरंत एंट्री लेते हो तो डेफिनेटली थोड़ा सा आपको पेशेंस रखना होगा और चाहो तो आप स्टॉप लॉस को थोड़ा बड़ा कर सकते हो अगर अगर आप इमीडिएटली एंट्री लेते हो। बाकी अदर रीटेस्ट पे या फिर एक थोड़ा सा होल्ड करने के बाद अगर price के बाद उसके बाद एंट्री लेते हो तो डेफिनेटली आपका जो है स्टॉप लॉस काफ़ी छोटा होगा, राइट। आई होप कि ये पॉइंट आपका ये पॉइंट आप समझ चुके होंगे। एंड काफ़ी अच्छी ब्रेकआउट हमको यहाँ पर देखने को मिल चुका है। फाइनली price ने ब्रेकआउट ले लिया तो काफ़ी अच्छी तेजी हमको यहाँ पर देखने को मिलने वाली, राइट। तो target minimum one is to four तक का आपका होना चाहिए, काफ़ी अच्छी तेजी हो सकती है। आई होप कि सारी चीज़ें क्लियर हो चुकी होगी। सो ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। ऐसे लेटेस्ट लॉजिकल trading videos के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट करें ताकि ऐसे एनालिसिस वीडियो आपसे मिस ना हो। टाइम पे इन सारी चीज़ों को देख पाओ, देखने के बाद सारी चीज़ों को एग्जीक्यूट कर पाओ। सो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी अच्छे स्टॉक के साथ।